हिंदू धार्मिक ग्रंथों में सबसे प्रमुख रामायण लगभग हर हिंदू घर में मौजूद होती है, जिसमें भगवान राम के बारे में विस्तार से वर्णन मिलता है। बहुत से लोगों के मन में भगवान राम और माता सीता को लेकर कई सवाल आते हैं। उन्हीं में से एक है विवाह के समय उनकी उम्र क्या थी। भगवान राम और माता सीता हजारों करोड़ों लोगों के आराध्य देवी देवता हैं। दोनों का जीवन आज की पीढ़ी के लिए भी एक मिसाल है। रामायण का हर किरदार भारत के लोगों के दिलों दिमाग में बसा हुआ है। भगवान राम को लेकर हमारे यहाँ कई प्रकार के दंत कथाएं और मिथक बनाए गए हैं। राम इतने प्रासंगिक हैं कि बच्चा बच्चा भी उनके पराक्रम से परिचित है। हम सभी ने अपने घर में रामायण देखी है, मगर आज भी भगवान राम और माता सीता को लेकर कई सवाल हमारे मन में आते हैं। उन्हीं में से एक सवाल है कि जब माता सीता और भगवान राम की शादी हुई थी तब दोनों की उम्र कितनी थी। आज के दौर में भी माता सीता और भगवान राम के रिश्ते की मिसालें दी जाती हैं। कहा जाता है कि हर पति पत्नी के बीच भगवान राम और माता सीता की तरह प्रेम और विश्वास होना चाहिए। माता सीता के विवाह के लिए रखे गए स्वयंवर में भगवान श्रीराम ने भगवान शिव के धनुष को तोड़ा था और माता सीता से विवाह किया था। रामचरितमानस में तुलसीदास ने दोहा लिखा है, जिससे भगवान राम और माता सीता की आयु के बीच का अंतर पता चलता है। लेकिन इस दोहे से विवाह के समय दोनों की उम्र कितनी थी इस बारे में वाल्मीकि रामायण में मालूम होता है। गोस्वामी तुलसीदास जी ने रामचरितमानस में लिखा है, वर्ष अट्ठारह की सिया, सत्ताईस के राम कीन्हो मन अभिलाष तब करनो है सुर काम। इस दोहे से ये तो पता चलता है कि विवाह के समय माता सीता और भगवान राम के बीच लगभग नौ वर्ष का अंतर था, मगर विवाह के समय इनकी उम्र कितनी थी इस बात का साफ साफ पता नहीं चलता। वाल्मीकि रामायण में विवाह के समय भगवान राम की आयु तेरह वर्ष, माता सीता की आयु छह वर्ष बताई गई है। वाल्मीकि रामायण की माने तो अठारह वर्ष की आयु में माता सीता भगवान राम के साथ वन चली गई थीं। चौदह वर्षों के बाद जब वनवास से लौटे तो तैंतीस वर्ष की आयु में माता सीता अयोध्या की महारानी बनी। वाल्मीकि रामायण के अरण्यकांड में भगवान राम और माता सीता की उम्र को लेकर प्रसंग मिलता है। इस प्रसंग में माता सीता साधु के रूप में आए हुए रावण को अपना परिचय देती हैं। वह इस प्रकार है, उषित्वा द्वादश समा इक्ष्वाकुणा निवेशने भुंजना मानुषान भोगान सर्व काम समृद्धिनी। वन तत्र त्रयोदशे वर्षे राजामंत्रायत प्रभुः अभिषेचितु राम समेतो राजमंत्रभेः। दो परिगृह्य तु कैकेयी श्वसुर सुकृतेन मे मम प्रव्राजन भर्तुर्भरतस्याभिषेचनम्। थ्री द्वावयाचत भर्तार सत्यसंध नृपोत्तमम् मम भर्ता महातेजा वयसा पंचविंशकः अष्टादश हे वर्षाणि मम जन्मनि गण्यते। इस प्रसंग में माता सीता रावण को ये कहती हैं कि विवाह के बाद बारह वर्ष तक इक्ष्वाकु वंश महाराज दशरथ के महल में रहकर मैंने अपने पति के साथ सभी सुखों का भोग किया है। मैं वहां सदा मनोवांछित सुख सुविधाओं से संपन्न रही। वन जाते समय मेरे पति की आयु 27 साल और मेरे जन्म काल से लेकर वन के लिए प्रस्थान के वक्त तक मेरी आयु 18 साल की हो गई थी।